आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं मैस के बोड के वेपर के लिए कैसे तैयारी किये जाए होता क्या है कि मैस के बोड के वेपर में चार दिन की चुट्टी मिलती है और चार से जादा दिन की चुट्टी मिलती है लेकिन पिछले काफी काफी टाइम से पांस दिन की और पांस से जादर दनों भी चुट्टी मिल लई है तो उसी को देखते हुए मैंने यह strategy बनाई है जिस strategy से बहुत से बच्चों ने अच्छे नमबर पाएं और मैंने खुद ने भी पाएं तो बहुत से बच्चे क्या होता है strategy नहीं बना पाते हैं तो अपने time loss करते हैं और नमबर शुकения नहीं कर पाते हैं कैसे रिवीजन होनी पाता है अंका प्रॉपर रिवीजन थी कह सबसे बहής у प्लReilly को सेथे सब्सक्राइप सब्सक्राइब ,DANG. क्योंज खेपर के 25 शोक्ते हैं ॹरा रिए oxy National इस बाख होते हैं तो दूसरा हमंज होगा नामर six से UX तक होते हैं हमारे 2 marks के होते हैं जो कि 5 होते हैं फिर होते हैं हमारे 11 से 14 तक जो 4 होते हैं तीन नंबर के होते हैं फिर होते हमारे 15 से 21 तक जो 7 होते हैं 4 marks के होते हैं फिर होते हैं हमारे 22 से 26 जो कि हमारे 5 होते हैं प्रिकार हमारा paper design होता है, question 6 से लिके 26 तक सब में choice दी रहे थी, or दिया रहता है, अथवा दिया रहता है, इस प्रिकार से हमारा hundred number को होता है, मंत्रिप्रदेश बोड में, MP बोड में, 100 marks का exam होता है, CVSC में 80 marks का होता है, ठीक है, उसी के साफ से हम, अब हमने देखते हुआ लि ठीक है, पहला unit है जो, यह unit wise है, यह chapter wise है, पहली unit है calculus, कलन जो 44 marks की है, 44 marks की है, जिसमें कुछ chapters के नाम बताता हूँ, पहला है continuity and differentiability, सान तक ते एवन, अब कलिने था, जिसमें 8 marks का आएगा, अपने 8 marks का आएगा, फिर दूसरा है application of derivatives, अब कलन के अनुपरियोग, जो की 11 marks का, 11 number का, फिर है तीसरा हमारा integration, समा कलन, जो की 13 marks का आएगा, छोता हैगा हमारा application of integration, समा कलन के अनुपरियोग, जो की 6 marks का आएगा, पांच बाएगा हमारा differential equation, अब कलन सबिकरन, जो की 6 marks का आएगा, 6 number का आएगा, ठीक है, इसके, इनको revision करने के साथ, साथ, इनके example भी करने, साथ में एक formula diary भी बनानी है, जिनको, जो हर chapter के formula जिसमें हमको note down करने है, ठीक है, साथ से जो हमारे revision के बक्त काम हैगी, जिससे हमारा हाल revision हो जाएगा, हमारे हाल chapter पूरे revise हो जाएगे, ठीक है, इसके साथ साथ, जो chapters, पिछले, जिस chapters में से, जिन exercise में, पिछले years, question आ रहे हैं, उन समों को अच्छे तरीके से solve करना है, यह strategy हमको पूरे जितने भी दिन तक हमारे course चलेगा, तब तक अपनानी है, ठीक है, फहला दिन है समापत होता है, दूसरे दिन की बात करते हैं, दूसरे दिन पढ़ेंगे हम vectors, सदिस, और 3D zometry, जो कि आएगी 17 marks की, 17 marks की आएगी, तो vectors जो हमारे 6 number का आएगा, सदिस हमारे 6 number का आएगा, और 3D zometry, जो कि हमारी 11, 11 marks की आएगी, उसको हम तयार करेंगे, इस तरीके से वही करना है, हमको formulae लिखने है, ठीक है, examples को solve करना, जो important exercise है, उनको बार-बार अच्छे से, अच्छी तरीके से पक्य करना ह ठीक है, अब यह हो गए हमारे 2 दिन, तीसरे दिन हमको क्या करना है, तीसरे दिन हमारी unit आती है, relations and functions, ठीक है, संबंध एवं फलन, संबंध एवं फलन, जो की 10 marks की है, algebra, beach गड़ित, जो की हमारे 13 marks का है, ठीक है, संबंध एवं फलन, यह unit है, ठीक है, अब चैटर के आएग and functions, संबंध एवं फलन, जो 5 marks का है, फिर दूसरा है, inverse trigonometric function, प्रति लों, ठीक है, ठीक है, ठीक है, हमारे 13 marks का आरहा है, उसमें से matrix, matrix, have you, 8 marks की, determinants आरनिक, 5 marks की, इसी पिरकार वही करना है, हमको जो repeat किया है, हमको exercises, ठीक है, sorry, examples, exercises, और हमारे formula, और जो important sum है, और जो हमारे पिछली years question आया, उनको complete करना है, इसी पिरकार हमारे 3 दिन समखतो हैंगे, अब 4 दिन की बारी आती है, 4 दिन पढ़ना है, हमको linear programming, जो कि आईगी 6 marks की, probability 10 marks की, रहक एक प्रोग्रामिंग, 6 marks की, probability 10 marks की, ठीक है, जिसमें, यह units है, इनमें chapter से की है, linear programming, ठीक है, रहक एक प्र हमको sample paper एक solve करना है, आप किसी भी series का sample paper ला सकते हैं, previous years के paper को solve कर सकते हैं, ठीक है, हमारी जो guide होती है, परिक्षा बोद, परिक्षा देन, जो भी series आती है, हम उसमें से, उसके samples papers solve कर लेंगे, फिर इसी पिरकार हम 4 दिन हो जाएंगे, हमारे, इसी पिरकार हमारे sample papers करना है पांच में दिन, ठीक है, तीन sample papers निक्ताने, फिर से revision करना है, जो अच्छे तरीके से हो जाएंगे, फिर formula diary देखने हैं, एक अच्छे तरीके से, ठीक है, यह हो रहा ही बात पढ़ने वाले बच्चों की, अब जिनोंने पूरा पढ़ा नहीं है, पूरी साल बार अच्छे स पढ़ा है, वहाँ तुमको पूरा limited material मिल जाएगा, और तुम जिस आलत में उससे बहुत अच्छे आलत में आ जाओगे, बहुत अच्छे तुमारे number आ जाएंगे, ठीक है, आप भी से strategy से पढ़ सकते हो, वो भी एक अच्छी चीज है, जिनोंने कम पढ़ा है, जिनोंने प प्रवेट के साथ पढ़ सकते हो, लेकिन आपको पढ़ाई को 10-12 गंटे देने पढ़ेंगे, और उसके बाद 6-8 गंटे के बीच आपको सोना पढ़ेगा, अब अच्छी नीन जरूरी है, क्योंकि mind को rest भी करना है, जिसकी वज़े से आप अगले दिन उठोगे, जब भी प करना है, कुछ भी enjoy time है, खाना, पीना, ठीक है, नहाना दोना, जो भी वो इस time में आएगा, ठीक है, इस strategy के साथ आपको पढ़ना है, I hope कि आप ऐसा ही करोगे, और मैं भगवान से परातना करता हूँ कि आप लोगों के अच्छे number आएंगे, और most of the students के 100 number आएंगे, ठीक है आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, with you all the very best